हाय एवरीवन, आइए आज की इस वीडियो में समझेंगे कि सोडियम को केरोसिन तेल में डुबोकर क्यों रखा जाता है, इसके पीछे का क्या कारण है। ओके, देखिए सोडियम जो होता है सक्रिय धातु है। सक्रिय धातु मतलब आप कह सकते हो बहुत ही जल्दी ये जो है अभिक्रिया कर लेता है, रिएक्शन कर लेता है, ठीक है। जो वायु में उपस्थित ऑक्सीजन से क्रिया करके यानी अभिक्रिया करके रिएक्शन करके सोडियम ऑक्साइड बना लेता है। ओके, यह पानी से क्रिया करके सोडियम हाइड्रोक्साइड बना लेता है और हाइड्रोजन उत्पन्न करता है। ओके, और हाइड्रोजन उत्पन्न करती है। वायु में खुला छोड़ने पर यह आग पकड़ लेती है। वायु में अगर इसे आप छोड़ दोगे, ओके, तो ये क्या कर लेगी, आग पकड़ लेगी, फायर हो जाएगी इस पर, ठीक है। इसलिए इसे मिट्टी के तेल में यानी कि केरोसिन तेल में डुबोकर रखा जाता है। मिट्टी के तेल को ही केरोसिन तेल कहा जाता है, ठीक है। ओके, यही इसलिए इसे डुबो कर रखा जाता है केरोसिन तेल में। ओके, तो इसे आप ऐसे अच्छे से लिखना, रटना बिल्कुल भी नहीं है। आपको ऐसे समझना है कि सोडियम कैसी धातु है, ये अधिक क्रियाशील है, यानी कि ये सक्रिय धातु है, यानी कि अधिक क्रियाशील धातु है। अगर इसे सामान्य ताप पर रखेंगे, सामान्य वायुमंडलीय ताप पर रखेंगे तो ये क्या करेगा, वायुमंडल, ये वायुमंडलीय ताप के टेम्पर ताप में आकर के ये जो है क्या करेगा, इसमें आग लग जाएगी, जल जाएगी, ठीक है। इसीलिए इसे केरोसिन तेल में डुबा करके रखा जाता है। यही आपको रीजन लिखना है। ओके, तो सिंपल वे में आप लिख देना, ठीक है। आज के लिए इतना ही। वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कर देना और इस वीडियो को शेयर भी कर देना। आज के लिए इतना ही। So thank you.